तो दोस्तों यह जो मुझे पूरा खर्चा पड़ा हम आगया फ्रंट यह हम आगये बाइक के लिए फेंड साइट पे हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब होप सब यह अच्छे होंगे दोस्तों आज अपनी पाची में थोड़ा सा एक मोडिफिकेशन हम करने जा रहे हैं और उसमे जो हम यूज करेंगे और आपने सीट देखी होगे इसमें नट वगर काफीश पूरे होते हैं और सबसे पहले जो अपने जो दोनों पहिए हैं उसको ओपन करेंगे और इसको दो मेकनिक लगे हुए थे ओपन करने के लिए तो यहाँ पर जो है पहले पीछे वाला जो टायर है वो उसको निकाला जाएगा और इसमें पूरा प्रॉसेस किस तरीके से यह पूरा निकल रहा है कैसे कैसे इसमें फिटिंग्स हो रही है इसको आप पूरा देख करके एक पूरा एक आपको ऐडिया मिल जाएगा कि किस तरीके से हम यह काम करा सकते हैं अपने लोकल मेकेनि के लिए कि आपको थोड़े से टूल्स जात होंग जरूरी होंगे और थोड़ा सा इसमें एक ब्रिक्स वगरे की भी प्राब्लम आती है और जो पूरा ये ज़ो आपके सामने जो ये डिस्क देख रही है उसको ओपन करने फूरड होती है उसको आप आगे भी देखेंगे कि किस तरीके से आगे लडिस ओपन नहीं हो रहा था पूरी तरीके से तो उसको जो है गैस वेल्डिंग से उसको हीट करके निकाला गया और जब यह निकल रहा था तो इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी तो यहां के जो मेकैनिक थ ली हुई है और डिस ओपन करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी तो इसमें लगता है सेवन या एट नंबर की एल की से यह ओपन हो रहा था और ओपन करते समय यह देखें किस तरीके से वहां से स्लिप भी कर रहा था लेगिन यह है कि पीछे वाले डिस्क में सिर्फ तीन जाने होटे दोसतों तो यह आरा से यह ओपन हो गया और यह जो पूरा विल कवर है दोस्तों यह मैंने और लिया इसका ग्लॉस ब्लैक ही jest तो मने आपको वीडियो आगे बताऊंगा भी कि क्यों मैंने नहीं लिया कि ये बाइक में बाइक के साथ ये अच्छा मैश कर रहा था क्योंकि जो आपका पूरा एलाई है ये भी मैट ब्लैक में ही है और फुरा सा ग्लॉस जो है थुरा सा ओवर हो जाता और मुझे लगता है कि उतना मैश नहीं करता बाग कि अपनी अलग अलग पसंद है आपको जैसा लगे आप उएसा लगवा सकते हैं तो ये चार वील कवर थे दो आगे के और दो पीछे के तो पीछे का देखिए अभी तो ये पीछे वाला अटैच हो रहा है इसमें जो थे नट्स थे लंबे लंबे नट्स और उसके पीछे वो अराम से बोट से कसे जा रहे थे लेकिन वो थोड़े से लंबे थे उसको भी मैंने बदला था अभी मैं आपको दुकान वाला साट्स दिखाऊंगा कि वो दज़स रुपय में मुझे एक्स्टर नट लेने पड़े थे उसे आप भी ले सकते हैं दोस्तों यह कुछ इस तरीके से फिटिंग हो रही थी आप देख सकते हैं क्लियरली कि थोड़े से नट यह लंबे थे और वो देखने में अच्छे भी नहीं लग रहे थे तो इस वाप की पर के पास उस साइज के नट नहीं थे तो मैंने का कि अच्छा ठीक है इसको कुछ तरीके से कटने का कुछ जुगाड किया जाए तो उन्होंने का कि नहीं आसपास कुछ सौप से हैं वहाँ आप चले जाओ वहाँ पर पता कर लो तो मैंने का ठीक है कोई नहीं आप एक काम तब तक करो तब तक उसके बाद जो है मैं इसको चेंज करके लाता हूँ तो दोस्तों इसमे जो है जो हवा भरने वाली जो जगह होती हो प्रापर ओपें थी उसमें कोई प्राब्लम नहीं था और इसमें कहीं से ऐसी कोई प्राब्लम नहीं आएगी कि आपको कहीं से हवा भरवाने में आ रहे और कोई चीजों में कोई प्राब्लम आए और इसमें थोड़ा सा एक प् लगए थे और इसको जो है पुरे प्रापर तरीके से इसमें अब लग जाएगा और दोस्तों इसको पुराना वाला था इसको क्यों अब उप्ड करवा लिया था तो पहिये का जो एक वील का पुरा जो लुक था दोस्तों ये काफी मस्त लग रहा था और देखने में लुक काफी अच्छा रहा देखी ये प्रॉपर जो फिट्मेंट था विल्कुल एस्ट्वेज हो गया था फिर लास्ट में नोंने की उसमें फेविक भर दिया था कि जिस से की जो नट बोल्ट हैं वो प्रॉपर फिट हो जाएं और कहीं से भी वो लूज ना हो बाइक चलते समय क्योंकि बाइक जब तेज चलेगी तो वहां कुछ प्राब्लम हो सकती है आवाज भी हो सकती है च्योंकि वील कवर थोड़े अपने में ही वेट अच्छा खासा था तो उसमें कोई अतनी दिक्कत मुझे नहीं लग रहे थी लेकिन तब भी एक सेफ्टी प्रबस के लिए उसमें यह फेविक डालना मुझे तो अच्छा लगा उसके जगा पे इना बॉंड भी यूज़ कर सकते हैं फिर कभी अकर यूज़ ना करना हो इसे निकालना पड़े करके इसको लगा दिया गया अब उसके बाद अगले पईया की बारी है दोस्तों तो अगला पईया बहुत असानिस निकल गया तो आप यह जरू ध्यान रखिएगा दोस्तों यह जो कैलिपर्स होते हैं डिस ब्रेक के इसके अंदर कुछ न कुछ आपको या तो कोई पतली क शाकते हैं कोई लगा सकते हैं पत्ती या आपका कोई लगा सकते हैं तो यह जो मेक 패क क्था अच तो यह problem हो सकती है तो जरूर ध्यान रखें अब नेक्स्ट वाला जो आगे वाला पईया था यह कुछ इस तरीके से खुल रहा था दोस्तों तो दोस्तों इसका बहुत ध्यान रखने लायक होता है कि ब्रेक उसमें चिपके नहीं और यह आगे वाला उपन करने में काफी महनत भी लग रहे थी और जो मैकेनी काम कर थे इनके हाथ में चोड़ भी लग गई तो मतलब यह हो सकता है कि अगर आप एक घर पे काम करें तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है और प्रोफेशनल अगर इसे कोई काम करता है तो उसमें दिक्कते कम आती हैं और काम आसानी से हो जाता ह है और इसी तरीके से फ्रंट वाला जो है आगे वाले पहिये का पॉलोथीन हटाई गई और देखें कुछ यह मैस तरीके का मैट फिनिस था और इसकी मुटाई आप देख सकते हैं टू टू पाइंट फाइफ या थ्री एम्म के आसपास इसकी मुटाई थी और मुटाई होने का एक खायदा यह रहता है जो आनलाइन मिलता है फ्रसा पतला होता है और मोटा होने का उसमें वैब्रेशन और बागी चीज़े नहीं होती है तो इसमें एक दो तीन चार पांच छे बोल्ट लगे हुए थे लकी वाले इसमें दो बोल्ट आप मिल ले लगे कि अगर किस तरीके से कोई बोल्ट नहीं ओपर होता है तो हम इजा बोल्ट कंपनी में कर सकते हैं 就 कुछ ना कुछ इसमें आयनवारे टाइप का या ग्लू टाइप का कुछ लगाते हैं और इसकी वज़ए से यह जो है उपन होता है उपन नहीं हो पाता है स्वरी तो इसको लगा कि आसानी से उपन होजाता है तो आप यह वाले भहिया थे तो दोस्तों यह वाला जो दूसरा वाला बोल्ट भी था तो उसको भी गर्म किया था बैया ने और इस तरीके से वह उपन हो जाता है और ऐसे ही मैंने अना बॉंड लगा करके एक जगा मैंने अपने हाँ अपने हंटर में भी किया था तो मुझे भी निकल वाना पड़ा था और वह आसाने से ऐसे वेल्ड को सुरी मतलब नट को जो है वह गर्मा करके वह ठोक ठाक करके वह आराम से निकल जाता है बहुत यह इसली ओपन हो रहा था तो यह बहुत गर्म था तो फिर जो है यह दुकान पर जाते हैं हम लोग इसको ले करके और फिर वागी पर पिर इन्होंने पेंसिल मार्किंग की और इसको जो है पतले हैंकटर से उसको बराबर काट दिया तो देखे यह जो है यह सब कि पर यह जो थे हторииनोंने प्रॉपर उसको काट करके और उसमें जो है जहां-जहां पर भी ग्रूपस चाहिये होते थे यह बाए-बागी क्रिफिकेशन में टाइम लग रहा था कहीं देखिए ये प्रॉपर कटके लग गया था और समय इसमें आपको दो से धाई गंटा लग सकता है अगर आपके नट बोर्ट सासानी से ओपेन नहीं हो रहा हैं दोस्तों तो ये डिस्क की तरफ का जो है वो काटना पड़ा और उल् फ्रकट आपको पूरा इडिया मिल जाएगा कि इस तरीके से पूरा काम कराया जाता है और इसे भी आप काम करा सकते हैं ऑर इसे थोड़ी सी स्पॉर्टी लगेगी और लुक बढ़ जाएगा और मैंने काम बाइक तो काशिफरानी हो गयी है लगबाग यहां पर कफी चीज़ें मिल जाती है और आपका अपने बाइक को आरहां से मोडिफाई कर सकते हैं दोस्तों और देखिए किस तरीके से अब पूरी तरीके से जो जिस तरीके से पया निकला गया था वो अब उसको फिर दुबारा जो है लगाए जा रहा है दोस्तों और शुक्कि साम हो गए तो उसका पूरा एक वर्विव जो है मैं नेक्स देद दूँगा आपको दोस्तों तो कुछ तरीके से पूरा लगा दिया गया भीया लोगों ने काफी मैनत की और चहल पहल कुछ कम हो गई थी दोस्तों और इस तरीके से लग जाता है और दोस्तों अब पूरा ये कसने के बाद वाद बाइक आमारे रेडिव हो जाती है तो दोस्तों मिलते हैं अगले दिन ठीक्टर में अदों अपद्र हुआ Wahrי 우리 मैं आपको उ कूपको ब्लाइए और इसका लग रहां क्यों यहाई उस्सथ LIVE से good अपको लगते हैं फिरे लिए के निक्टर के का मेटेड है और क्या इसकी फ्लेक्सिबिल्टी है और डिरिविल्टी किस टैप की होगी और क्या इसकी थिखने से और लास्ट में वीडियो के एमट में आपको बताऊंगा कि यह इसमें कितना कुछ खर्चा पड़ा दोस्तों तो यह चलते हैं अपने अंटर के पास हमां अब दिखा दूँ यह लगबग तूट यह मैं आस पास है और यह आप इसकी आवास सुन सकते हैं और प्रॉपर बोल्ट से यह वन टू एंड यह थ्री पूरा टाइट है और इसके फ्लेक्सिबिल्टी आप देख सकते हैं दोस्तों काफी सनक फिटिंग है और अच्छे तरीक आपको उल्टे तरफ से दिखा सकता हूं और इसमें एक थो एक प्लास्टिक का भी आता है लेकिन वह ज्यादा अच्छा नहीं लगा मुझे मैंने इसको थोड़ा सा यह थोड़ा मोटा फाइबर था इसको लगवाया और इसमें ग्लॉस फिनिस भी आता है दोस्तों लेकिन ग्लॉस फिनिस थोड़ा सा ज्यादा ओवर हो जाता और मुझे लगता है कि यादा अच्छा नहीं लगता और इसलिए मैंने इसे मैट फिनिस में प्रिफर किया तो दोस्तों चलते हैं पीछे आ गए हम अपने पीछे और देखिए प्रॉपर फिनिस है देखिए सेम वही मेटिरियल है और काफी अच्छा लग रहा है दोस्तों और लुक जो है इन्हेंस कर दे रहा है आपको मैं अपने इसको बाइक के लिए फेंड साइट से दिखाता हूँ यह हम आ गए बाइक के लिए फेंड साइट पे और यहां पर यह बोर्ड के साथ यह टाइट से हैं पुरा देखिए दोस्तों और इसमें फेविक डाल दी गई थी कि यह पुरा जो है चलने पर विल्कुल वाइब्रेसर ना हो मैंने कल बाइक चलाई और कहीं वाइब्रेसर है फ्रंट वाले में थोड़ी सी जगह यहां बच रही है क्योंकि लेफ साइड में यह जो वील का जो पूरा आर्च है यह थोड़ा चोटा है बाकी जो है सई लग रहा है मुझे यह आपको मैं पीछे दिखा देता हूँ यह मैं पीछे यह पीछे वाला जो वील है वो पूरी तरीके से वाला इससा जो आप देख रहे हैं वो पूरी तरीके से लगबग बहुत कम ही गयप पड़ा हुआ है उसमें यह प्रापर फिटिंग है तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वर्ट विखेशन अच्छा लगा क्लाओ तो लेट से सिर्क करना ना भूले है चैनल को सब्सकाइब करना ना भूले है आंत में दोस्तों मैं आपको बता दूं इसमें क्या खरचा आया ऑन-लायन में नहीं गया मुझे लगा कि क्यों ने इसको उफ-Line कराा जाए और क्योंकि फिटिंग के लिए मुझे लोकल कि इतना पे करना सही रहेगा online भी मिल सकता है आपको और offline भी आप ले सकते हैं अपने local market से और इस फिटिंग आराम से हो जाती है कोई problem नहीं होते हैं मैंने आपको पूरा fitment कैसे होता है proper इसको पूरा दिखाया है आपको दोस्तों कैसे लगी हो वीडियो तो like share comment करना ना भू लगा हो तो थमसब बनता है इसके लिए तो दस्तों तब तक मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक खुश रहे मस्त रहे थैंक्यू दोस्तों